पठनाय बोधनाय स्थानीय समय गणना। आपने अक्सर सुना होगा कि जब delhi में सुबह के छह बजे होते हैं तो इंग्लैंड में उससे पहली रात के साढ़े बारह का समय होता है। प्रश्न यह उठता है कि हमें यह कैसे पता लगता है? किसी स्थान के समय को स्थानीय समय कहते हैं। sanskrit वांग्मय में bhashkrachary 1140 ईस्वी से ग्यारह ईस्वी द्वारा लिखे ग्रंथ सिद्धांत शिरोमणि में स्थानीय समय की गणना की विधि सिखाई गई है। हम जानते हैं कि जैसे जैसे स्थान परिवर्तन होता है, स्थानीय समय भी बदलता जाता है। भारतीय ज्योतिष विज्ञान के अनुसार लंका देश भूमि के मध्य भाग में भूमध्य रेखा पर है। लंका के पूर्व में यमकोटि, पश्चिम में रोमपत्तन तथा उसके ठीक नीचे 180 डिग्री पर सिद्धपुर है। स्थानीय मान के अनुसार यदि लंका में सूर्योदय होगा तो इससे नब्बे अंश पूर्व में यमकोटि में दोपहर, इससे नब्बे अंश पश्चिम में रोमपत्तन में मध्यरात्रि और इससे 180 अंश पर अर्थात सीध में सिद्धपुर में सूर्यास्त होगा, जैसा कि कहा गया है। लंकापुरेऽर्कस्य यदोदयः स्यात् तदा दिनार्धं यमकोटिपुर्याम्। अधस्तदा सिद्धपुरे अस्तकालः स्याद्रोमके रात्रिदलं तदैव। सिद्धांत शिरोमणि, गोलाध्याय, भुवनकोश, चवालीस। इसी प्रकार लंका को आधार मानकर जैसे जैसे इसके सापेक्ष स्थानों के कोण बनेंगे, उसी के अनुसार उस स्थान के स्थानीय समय की गणना होगी। निम्नांकित चित्र से यह बात और स्पष्ट हो जाएगी। सूर्य, रोमपत्तन, बारह बजे दोपहर, पृथ्वी, श्रीलंका, छह बजे प्रातः, सिद्धपुर, छह बजे सायं, दक्षिणी ध्रुव, यमकोटे, बारह बजे रात्रि।
इसी प्रकार हमारे खगोल वैज्ञानिक अलग-अलग स्थानों के समय की गणना करते थे। इसी आधार पर सूर्य प्रेक्षणशालाएँ सन ऑब्जर्वेटरीज भी बनाई गईं, जहाँ स्थानीय समय का निर्धारण किसी दंड अथवा ज्यामितीय आकृतियों की छाया की लंबाई से किया जाता था। ऐसी दो प्रेक्षणशालाएँ महाराजा जयसिंह द्वारा jaipur और delhi में बनवाई गई हैं। delhi में यह जंतर मंतर के नाम से प्रसिद्ध है। इसी प्रकार कोणार्क के sury mandir में रथ के पहियों पर पड़ने वाली सूर्य की किरणों से समय की गणना की जाती थी।